दोस्तों, Niwas pramaan patra, jati pramaan patra, aay pramaan patra, janm pramaan patra, prityu pramaan patra, यानी इस तरीके का कोई भी प्रमाण पत्र online kaise बनाते हैं, इसके ऊपर video बनाकर मैंने कुछ दिन पहले ही अपने इसी चैनल पे अपलोड कर दिया है। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस तरीके का प्रमाण पत्र online बनवाने के बाद जब हमारा प्रमाण पत्र बन जाता है तो उसे हम अपने मोबाइल से कैसे download कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के अंदर गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम ओपन होने के बाद उसके एड्रेस बार में ई डिस्ट्रिक्ट लिखकर सर्च कर देंगे। आप जिस भी राज्य से हैं उस राज्य के वेबसाइट को ओपन कर लीजिए। जैसे मैं उत्तर प्रदेश से हूँ इसलिए मैं इस पहले वाले पर क्लिक करूँगा। यदि आप बंगाल से हैं तो इस दूसरे वाले पर क्लिक कर लीजिए। इसी प्रकार से आप जिस भी राज्य से हैं उस राज्य का नाम इस डिस्ट्रिक्ट के बाद लिखकर सर्च कर देंगे तो उस राज्य का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। मैं उत्तर प्रदेश का हूँ इसलिए मैं यहाँ से e district dot U P dot G O V dot in इस वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे एक कोरोना का बैनर शो हो रहा है तो इसको हम एक बार बैक कर लेते हैं। यहाँ ऊपर में चार ऑप्शन है, जिसमें से दूसरा ऑप्शन है सिटीजन लॉगिन ई साथी, तो इसमें आप क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ई साथी उत्तर प्रदेश, इसमें लॉगिन करने का पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर हमें ई साथी का यूजर नेम, यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है और इस सुरक्षा कोड को इस बॉक्स में डाल देना है। ई साथी में यूजर नेम और पासवर्ड कैसे बनाते हैं इसे मैंने पिछले video में बता दिया है। उस video का लिंक मैं अपने इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप चाहें तो उस video को देखकर ई साथी लॉगिन में यूजर नेम पासवर्ड बना सकते हैं और उसके बाद उसी video को देखकर आप अपना online जाति, आय, निवास, janm pramaan patra, prityu pramaan patra इस तरीके का कोई भी प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड डाल देता हूँ। यूजर नेम, पासवर्ड और सुरक्षा कोड डालने के बाद यहाँ नीचे में लिखा है सबमिट, तो हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर ई साथी में लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पर यूजर नेम शो हो रहा है और यूजर नेम के नीचे में यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे निर्देश, आवेदन भरें, आवेदन प्रिंट करें, सेवा शुल्क भुगतान करें, आवेदन की सूची, निस्तारित आवेदन, रसीद की प्रतिलिपि और इसके अलावा भी यहाँ पे और भी ऑप्शन है, जैसे सुझाव, लॉगिन विवरण देखें, लॉग आउट। अभी हमें यहाँ पर अपने online बनवाए हुए प्रमाण पत्र को download करना है, इसलिए निस्तारित आवेदन इस पर क्लिक करेंगे।
यहाँ लिखा है सिलेक्ट सर्विस, तो इसमें क्लिक करके हम सर्विस को सिलेक्ट कर लेंगे। आपने जो भी बनवाया है, जैसे caste certificate, income certificate, domicile या फिर अदर, उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। यदि आप अदर में क्लिक करते हैं तो इसमें जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, यानी कोई भी प्रमाण पत्र आपने बनाया है तो वो सब कुछ इसमें आ जाएगा। मैंने Niwas pramaan patra बनवाया था, इसलिए मैं यहाँ से डोमिसाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे Niwas pramaan patra का एप्लीकेशन नंबर शो हो जाएगा। यहाँ लिखा है Niwas pramaan patra, और हमारा Niwas pramaan patra कब जारी हुआ है वो डेट देखिए यहाँ पे शो हो रहा है, यहाँ पे टाइम दिया है। अभी हमें अपने Niwas pramaan patra को download करने के लिए यहाँ जो एप्लीकेशन नंबर दिया है इस एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक करना है। जैसे ही हम एप्लीकेशन नंबर पर क्लिक करेंगे तो हमारा Niwas pramaan patra हमारे मोबाइल के अंदर download हो जाएगा। लेकिन उससे पहले देखिए यहाँ पे लिखा है before clicking on submit button please make sure that popup in enable on your browser, यानी सबसे पहले हमें ब्राउजर के सेटिंग में जाकर पॉपअप्स को इनेबल करना पड़ेगा, तभी हम अपने Niwas pramaan patra को download कर सकते हैं। तो हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद पेज को ऊपर खिसका कर यहाँ जो सेटिंग दिया है इसमें क्लिक करेंगे। पेज को और ऊपर खिसकाएंगे, यहाँ दिया है साइट सेटिंग, तो हम साइट सेटिंग में क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से एक ऑप्शन है पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट, जो कि ब्लॉक है, तो इसे हमें अनब्लॉक करना है। तो इस पर क्लिक करके यहाँ देखिए ब्लॉक है, इसको हम इनेबल कर देते हैं। अब हम बैक चलेंगे। उसके बाद इस एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही हमने एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक किया तो हमारा Niwas pramaan patra हमारे मोबाइल में download हो चुका है और उसका प्रीव्यू देखिए यहाँ पे आ चुका है। यहाँ लिखा है सामान्य Niwas pramaan patra और नीचे में पूरा डिटेल दिया हुआ है। यहाँ पे फोटो दिया है, जारी करने का दिनांक दिया है और यहाँ नीचे में देखिए लिखा है यह प्रमाण पत्र इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी सिस्टम द्वारा तैयार किया गया है, यानी इस प्रमाण पत्र में न तो किसी प्रकार के मुहर की ज़रूरत है और न ही सिग्नेचर की ज़रूरत है, क्योंकि इस प्रमाण पत्र में डिजिटली सिग्नेचर होता है। यदि आप इसे कंप्यूटर में खोले हैं तो आप यहीं से इसको प्रिंट कर सकते हैं। देखिए यहाँ नीचे में दिया है प्रिंट, तो प्रिंट पे क्लिक करके आप इसको प्रिंट कर सकते हैं यदि आपने इसे कंप्यूटर में खोला है तो। फिलहाल मैंने इसे मोबाइल में खोला है, इसलिए यहाँ देखिए पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करने का ऑप्शन आ गया है, तो सेव पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ से हम चाहें तो रीनेम कर सकते हैं।
नाम लिखने के बाद सेव पे क्लिक कर देंगे। देखिए, ये हमारा Niwas praman patra हमारे मोबाइल के अंदर सेव हो चुका है। चलिए हम पूरी तरह से बैक चलते हैं और उसके बाद फाइल मैनेजर को ओपन करके मैं दिखाता हूँ कि हमारा Niwas praman patra download हुआ है कि नहीं। अब देखिए, यहाँ पर Niwas praman patra आ चुका है। चलिए हम इसको ओपन करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने जो online Niwas praman patra बनाया था उसे हमने अपने मोबाइल में ही download कर लिया है। अब हम जब चाहें तब अपने इस Niwas praman patra को प्रिंटर मशीन से प्रिंट कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से आप लोग भी online बनवाए हुए प्रमाण पत्र को अपने मोबाइल में ही download कर सकते हैं। तो इस video में बस इतना ही। उम्मीद है ये video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में। तब तक के लिए thank you दोस्तों।